नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ संजीव। बिहार की सियासत में एक नया मोड़ आ गया है, क्योंकि आज से नेता प्रतिपक्ष TEJASWI यादव पटना के वेटनरी कॉलेज ग्राउंड से berojgari hatao yatra का शुभारंभ कर चुके हैं। यह यात्रा TEJASWI यादव बिहार में लगातार बढ़ रहे बेरोजगारी के खिलाफ सरकार को घेरने और लोगों को जागरूक कर बताने के लिए कर रहे हैं। आपको बताते चले कि इस यात्रा के जरिए TEJASWI यादव बिहार के पूरे विधानसभा में जाएंगे और बिहार में बढ़ रहे बेरोजगारी के खिलाफ लोगों को एकजुट करने की कोशिश करेंगे। वहीं दूसरी तरफ TEJASWI यादव के berojgari hatao yatra पर निशाना साधते हुए आज bjp के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल ने कहा कि एक 9वीं फेल बेरोजगार आदमी दूसरों को रोजगार देने का क्या बात करेगा। आगे उन्होंने क्या कुछ कहा, जरा वो सुनिए।
सरकार को घेरने नहीं चले हैं, berojgari hatao yatra पर निकलेंगे तो खुद बेरोजगार लोग उनसे पूछेंगे कि आप बताइए आपके पास कौन सा इल्म है जिससे आप 27 वर्ष की उम्र में और 9वीं फेल होने के बावजूद करोड़ों करोड़ संपत्तियों के मालिक बन गए। आप 54 संपत्ति के मालिक हो गए, कहाँ से आया, कैसे आया? ये जो गूढ़ विषय आपके पास है ये पूरे बेरोजगारों को बताइए। बिहार के नौजवान, बिहार के युवा, बिहार के बेरोजगार आपसे जानना चाहते हैं। TEJASWI यादव से जगह-जगह ये सवाल बिहार के युवा लोग करेंगे।
बेरोजगारी एक मुद्दा है, वाकई में बिहार का एक मुद्दा है बेरोजगारी का। आपको नहीं लगता कि विपक्ष के पास एक बहुत बड़ी मुद्दा मिल गई है?
कोई विपक्ष के पास नहीं है। जब TEJASWI यादव के माता-पिता का शासन था तो यहाँ से लोग पलायन कर रहे थे, लोग छोड़-छोड़ करके यहाँ भाग रहे थे, कहीं किसी को कोई सुनवाई नहीं था, न रोजगार मिलता था और न उनके सुरक्षा का कोई इंतजाम था। लेकिन आज कम से कम लोग चैन से इस बिहार की धरती पर रहते हैं। मजबूरी बस कोई बाहर नहीं जा सकते हैं, इच्छा से जिनको जाना हो जा सकते हैं, और जिनको रोजगार चाहिए, जितना पढ़ा लिखा व्यक्ति है उन सबको देने का काम बिहार की सरकार कर रही है। और सरकार ने जो ऐसे केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार ने ऐसे कई सारी योजनाएं बनाई है जिसका लाभ हमारे युवा और बेरोजगार लोग कर रहे हैं। 20 करोड़ पूरे देश के अंदर में प्रधानमंत्री योजना के तहत, मुद्रा बैंक योजना के तहत लोगों को रोजगार देने का काम किया है। उन्होंने कहा है कि तुम बेरोजगार मत रहो, तुम रोजगार मांगने का काम दूसरे से मत करो, तुम स्वयं दूसरे को रोजगार देने वाला बनो और कोई न कोई रोजगार खड़ा करो, और इसके लिए सरकार पूरी मदद करेगी। मुद्रा बैंक योजना के तहत बैंक बगैर कोई गारंटी के तुमको लोन देगी और उससे अपने रोजगार धंधा शुरुआत करो। ये काम जो ऐसे हो रहा है और नौजवान लोग उससे जुड़ रहे हैं। उसके बावजूद इनके पास न कोई मुद्दा है न कोई विषय है, इसलिए यह खाक छान रहे हैं। जहां जाएंगे उनको विरोध का सामना करना पड़ेगा।
तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया के तमाम छोटी बड़ी खबर को देखने के लिए आप लगातार बने रहिए NEWSONE11 के साथ। नमस्कार।
बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।